होली हिंद्यों के सबसे प्रमूक तेवारों में से एक है इस दिन हर कोई सभी प्रकार के भेदभाव को भूल कर आनंदि के सागर में डूब जाता है लेकिन होली के रंग में इस साल चंदगरहन के रूप में भंग परने जा रहा है साल का पहला चंदगरहन होली के एक दिन प 26 मार्ज को चैत्रमास की प्रतिपदा इस्तिथी होगी और इसी कारण 26 मार्ज को होली मनाई जाएगी ऐसे में होली का दहन और होली के बीच चंद ग्रहन लग रहा है पटना के मशूर जो तिस वीद डॉक्टर श्रीपती तिरपाथी ने बताया कि यह चंद ग्रहन 25 मार्ज 2024 क प्राता 10 बज कर 23 मिनट से शुरू होकर दोपहर 3 बज कर 2 मिनट पर समाप्त होगा यह चंद ग्रहन भारत में नहीं दिखाई देगा इसलिए सुतक काल नहीं लगेगा लेकिन इसका प्रभाव राशियों पर जरूर परने वाला है देखे 25 तारिख को चंद ग्रहन लग रहा है चंद ग्रहन का सूतक काल नहीं लगेगा तो कि यहां द्रिश से नहीं है लेकिन चंद ग्रहन से सम्भंधित चीजों की जितनी आप उपचार कर सके अपने लिए आपके लिए बहतर रहेगा सबसे पहले इस दिन जो है निष्डत रूप से ओम शोन्षु माय नमः ओम चंदरम से नमः ओम चंदरमा मनश और सुर्ज अजायता स्रोत्रार वाईश य प्राडश सरु नुखादग्रय रजायता के मंत्रों का आप इस दिन जब कर सकते हैं और खासकर इस दिन जो है अगर बहतरी चाहते हैं तो दिश्चित रूप से इस दिन जो है स्वेथ चीजों का जैसे दूद, दही, चेने ये सब जो है आप उजला मिठाए ये सब दान कर सकते हैं और खास कर इस दिन जो है आप बस्तर का भी दान कर सकते हैं सफेद बस्तरों का भी इस दिन आप इस दिन ध्यान रहे कि मंदीर का जो कपाठ है कपाठ कम से कम वो बंद रहे और मुर्ति जो है बिल्कुल एस्परस नहीं होनी चाहिए और इस दिन जितना हो सेके पूजन पाठ करें दान करें उससे आपको लाप मिले हैं पटना से लोकल एटिंग के लिए सचदानन्द की ये रिपोर्ट